नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र पांडेय। तेज के तमाम दर्शकों को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। अब आज चूंकि श्री कृष्ण की जन्माष्टमी है, आज जन्माष्टमी का एक पावन मौका है, एक सुंदर मौका है, तो आज की रात को या आज शाम के समय आप कौन से प्रयोग करें जिससे जीवन की तमाम मुश्किलें दूर हो जाएं, आज इस विषय पर बात करेंगे। क्योंकि जन्माष्टमी का जो पावन मौका है वो साल भर में एक बार आता है और इस एक बार के आए हुए मौके पर अगर आप विशेष प्रयोग करें, अगर आप विशिष्ट प्रयोग करें, तो निश्चित रूप से आपकी बहुत सारी मनोकामनाएं पूरी हो सकती हैं। इसी विषय पर आज चाल चक्र में बात करेंगे। चाल चक्र में और क्या खास है, चलिए बताते हैं आपको। चाल चक्र में आज बात करेंगे कि श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर क्या-क्या लाभ मिलते हैं, क्या-क्या फायदे होते हैं, किन समस्याओं को दूर करने के लिए कैसे प्रयोग श्री कृष्ण जन्माष्टमी पर किए जाते हैं और महालाभ अगर आप चाहते हैं भगवान कृष्ण से तो उसके लिए क्या प्रयोग करेंगे जिससे भगवान कृष्ण प्रसन्न हो जाएं। देखिए, भगवान कृष्ण का जो जन्म हुआ था वो मध्य रात्रि के समय हुआ था, मिडनाइट में हुआ था, रोहिणी नक्षत्र में हुआ था। इसलिए आज की जो रात्रि है, आज की जो रात है, वो अपने आप में बहुत विशेष है, अपने आप में बहुत कल्याणकारी है। और इस रात को अगर आप विशेष तरीके के प्रयोग करें तो आपकी बहुत सारी मनोकामनाएं बहुत आसानी से पूरी हो सकती हैं। सबसे पहला जो विशिष्ट प्रयोग है वो है संतान प्राप्ति का प्रयोग। अगर आपको तमाम प्रयासों के बावजूद संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, विवाह के दो साल, चार साल, पांच साल बीत चुके हैं, मेडिकली कोई प्रॉब्लम नहीं है और संतान नहीं हो पा रही है, तो क्या प्रयोग करेंगे? भगवान कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करें। एक पात्र में, एक भगोने में या थाल में भगवान कृष्ण की धातु की मूर्ति रखें। पहले से पंचामृत बना लें, दूध, दही, शहद, शक्कर और घी मिला करके उसमें गंगा जल मिला लें, तुलसी के पत्ते डाल लें और उसी पंचामृत से भगवान को स्नान कराएं। इसके बाद उन्हें जल से स्नान कराएं और इसके बाद उनके सामने घी का एक मुखी दीपक जलाएं।
और जलाने के बाद एक विशेष मंत्र है, संतान गोपाल मंत्र। इस मंत्र का कम से कम 108 बार या ज्यादा चाहें तो ज्यादा बार इस मंत्र का जप करें। मंत्र होगा ओम क्लीं देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते देहि में तनयम कृष्ण त्वामहम शरणम गता। ये मंत्र कम से कम 108 बार आप पढ़ लें और पढ़ने के बाद ये प्रार्थना करें कि आपको शीघ्र संतान की प्राप्ति हो। पति पत्नी एक साथ मिलकर के अगर ये उपाय करें तो निश्चित रूप से संतान की प्राप्ति जल्दी से जल्दी उन्हें हो पाएगी। और जिस पंचामृत से भगवान का अभिषेक किया है, जिस पंचामृत से भगवान को स्नान कराया है, उस पंचामृत को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें, निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। अब बात करते हैं शीघ्र विवाह के उपाय की। तमाम प्रयासों के बावजूद आपकी शादी जल्दी नहीं हो पा रही है, तमाम प्रयासों के बावजूद आपके विवाह के योग नहीं बन पा रहे हैं। क्या करना चाहिए शीघ्र विवाह के लिए? देखिए, भगवान कृष्ण को सुगंधित जल अर्पित करेंगे। जल में जरा सा चंदन मिला लेंगे या जल में जरा सा गुलाब जल मिला लेंगे और इस जल से भगवान कृष्ण को स्नान करवाएंगे या उनके चरणों को धुलाएंगे। इसके बाद उनको पीले फूल अर्पित करें, पीले फूल उनके चरणों में चढ़ाएं। अगर वैजयंती के फूल हों तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा। इसके बाद एक मंत्र है, मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है गोकुलनाथाय नमः, गोकुलनाथाय नमः। इस मंत्र का अधिक से अधिक जप करें, कम से कम 108 बार तो इस मंत्र का जप करना ही करना है। इस मंत्र का जप करें और भगवान से प्रार्थना करें कि आपके विवाह होने में जो अड़चन आ रही है, आपके विवाह होने में जो दिक्कत आ रही है, वो अड़चन, वो दिक्कत आसानी से दूर हो पाए। अब विवाह तो हो गया, लेकिन वैवाहिक जीवन अच्छा कैसे बनेगा? क्योंकि देखिए, मामला विवाह होने तक ही नहीं है, मामला यह भी है कि उसके बाद आपका वैवाहिक जीवन सुखद होना चाहिए। बहुत सारे लोगों की शादी तो हो जाती है, लेकिन शादीशुदा जिंदगी अच्छी नहीं होती, वैवाहिक जीवन सुखद नहीं होता। क्या करना चाहिए?
गाय का दूध मिल जाए तो बहुत ही अच्छा होगा। गाय के थोड़े से दूध की व्यवस्था करें या शुद्ध दूध की व्यवस्था करें। भगवान कृष्ण को दूध से स्नान कराएं, दूध से उनका अभिषेक करें। जैसा पहले भी कहा कि एक पात्र में, एक बर्तन में, भगोने में या थाल में भगवान कृष्ण की मूर्ति रख लें और उसे दुग्ध से स्नान करवाएं। और इसके बाद एक मंत्र है, मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है क्लीं ग्लौं क्लीं श्यामलांगाय नमः। क्लीं ग्लौं क्लीं श्यामलांगाय नमः, इस मंत्र का जप करेंगे कम से कम 108 बार। और मंत्र का जप करने के बाद ये प्रार्थना करेंगे कि आपका वैवाहिक जीवन, आपका पारिवारिक जीवन सुखी रहे, आपका पारिवारिक जीवन अच्छा रहे। इसके बाद जिस दुग्ध से स्नान करवाया है उस दूध को, उस दुग्ध को प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। निश्चित रूप से आपके वैवाहिक जीवन की मुश्किलें दूर होंगी। और अगर पति पत्नी मिलकर के ये उपाय एक साथ करें तो उनका वैवाहिक जीवन सुखद होगा, वैवाहिक जीवन की समस्याएं समाप्त होंगी। भगवान कृष्ण के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने 64 दिन में ही सारी विद्या प्राप्त कर ली थी। इसलिए अगर कोई भक्त भगवान कृष्ण की पूजा करता है, उनकी उपासना करता है, तो उसे विद्या प्राप्त करना, शिक्षा प्राप्त करना बेहद आसान हो जाता है, बेहद सरल हो जाता है। अगर आप चाहते हैं कि आपको विद्या की और शिक्षा की प्राप्ति हो तो क्या करेंगे? आज रात के समय में एक पात्र में, एक बर्तन में शुद्ध जल ले लेंगे, उसमें केसर जरा सा डालेंगे और केसर के जल से भगवान कृष्ण को स्नान करवाएंगे। इसके बाद उनको पीली वस्तु का भोग लगाएंगे। पीले लड्डू हों, पीली मिठाई हो, पीली बर्फी हो, जैसा भी संभव हो पीली वस्तु का उनको भोग लगाएंगे। और इसके बाद एक विशेष मंत्र है, उसका 108 बार जप करेंगे। मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है ओम कृष्ण कृष्ण महाकृष्ण सर्वज्ञ त्वं प्रसीद में, कृष्ण कृष्ण महाकृष्ण सर्वज्ञ त्वं प्रसीद में, रमा रमण विद्येषु विद्या माशु प्रयच्छ में, रमा रमण विद्येश विद्या माशु प्रयच्छ में। ये मंत्र कम से कम 108 बार आप कहेंगे और प्रार्थना करेंगे कि आपकी विद्या प्राप्ति में, आपकी ज्ञान की प्राप्ति में अगर कोई बाधा आ रही है तो वो बाधा दूर हो जाए। निश्चित रूप से वो बाधा हर प्रकार से दूर हो जाएगी।
अब जानते हैं कि लक्ष्मी प्राप्ति के लिए क्या उपाय करेंगे। अगर आपको धन चाहिए, याद रखिए भगवान कृष्ण इस सृष्टि के समस्त संपदा के अधिपति हैं। अगर वो चाहें तो पल में धनवान बना सकते हैं और पल में अपनी माया को वापस लेकर के आपको धनहीन भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको धन की प्राप्ति हो, धन संबंधी मुश्किलें आपको परेशान कर रही हों, तो क्या उपाय करेंगे कि भगवान कृष्ण की कृपा से आपको धन की प्राप्ति आसानी से हो पाए? देखिए, इसके लिए भगवान कृष्ण को वस्त्र समर्पित करें और अगर पीले वस्त्र हों तो सबसे ज्यादा अच्छा होगा, क्योंकि भगवान कृष्ण को पीतांबरधारी कहा जाता है। तो पीले वस्त्र भगवान कृष्ण को अर्पित करें। इसके बाद माखन, मिश्री और तुलसी दल का भोग भी भगवान कृष्ण को लगाएं और लगाने के बाद एक विशेष मंत्र का जप करें। मंत्र अत्यंत विशेष है, धन की प्राप्ति के लिए बड़ा कारगर मंत्र है। मंत्र देखिए स्क्रीन पर। मंत्र है लीलादंड गोपीजन संसक्त दोर्दंड बाल रूप मेघश्याम भगवन विष्णु स्वाहा। मंत्र फिर से नोट करें, लीलादंड गोपीजन संसक्त दोर्दंड बाल रूप मेघश्याम भगवन विष्णु स्वाहा। अगर ये मंत्र आप जपते हैं रात के समय में कम से कम 108 बार एक माला, या ज्यादा चाहें तो ज्यादा भी जपते हैं, तो निश्चित रूप से जो धन संबंधी मुश्किलें हैं, जो आर्थिक समस्याएं हैं, वो निश्चित निश्चित रूप से दूर हो जाएंगी, निश्चित निश्चित रूप से गायब हो जाएंगी। तो तमाम विशेष प्रयोग आज रात के समय में आप कर सकते हैं और ये तमाम विशेष प्रयोग भगवान कृष्ण के जन्म के बाद अगर आप करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब ये जानते हैं कि भगवान कृष्ण की पूजा में किन-किन बातों का ध्यान रखा जाएगा। देखिए, भगवान कृष्ण की पूजा मधुर भाव से करनी चाहिए। कारण क्या है? कृष्ण जो हैं वो रसेश्वर हैं, उनको मधुर देवता, मधुर भगवान कहा जाता है। कृष्ण की पूजा में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो चीज है प्रेम। तो भगवान कृष्ण की पूजा प्रेम भाव से, मधुर भाव से करें।
मंत्र जप करने के लिए तुलसी या चंदन की माला का प्रयोग करें। जब आप भगवान कृष्ण के मंत्र जप रहे हैं या जप रही हैं, जपना चाहते हैं, तो आप तुलसी की माला या चंदन की माला इस्तेमाल करें। और जब मंत्र जप कर लें तो इसके तुरंत बाद जल का स्पर्श ना करें, इसके तुरंत बाद पानी को स्पर्श ना करें और मंत्र जप के साथ सात्विकता बनाए रखें। वैसे तो देखिए janmashtami के दिन तो लोग व्रत ही रखते हैं, तो अगर व्रत रखा है तो ऑटोमेटिकली सात्विकता हो गई, लेकिन अगर व्रत नहीं रख पाए हैं तो प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा ऐसे भोजन का इस्तेमाल, ऐसे भोजन का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपना ध्यान भगवान कृष्ण में लगाए रखना चाहिए। उससे निश्चित रूप से आपको लाभ होगा।